Welcome back to my YouTube channel. आज हम विविध प्रश्नमाला छः का भाग दो हल करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें एक दिए गए फलन की x बराबर चार बटे तीन पर संततता की जांच करनी है, जिसके लिए हम सबसे पहले फलन का मान ज्ञात करते हैं, यानी f चार बटे तीन। तो हम लोग दिए गए फलन में x के स्थान पर रखते हैं चार बटे तीन और इसे हल करते हैं। यदि हम इसे हल करेंगे तो तीन से तीन कैंसिल होने के बाद ओवरऑल आंसर बनेगा जीरो बटे जीरो, जो कि एक अनिर्धार्य रूप है। इसका मतलब दिए गए बिंदु पर फलन के मान का अस्तित्व नहीं होगा, अर्थात दिया गया फलन सतत नहीं होगा, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया फलन मापांक वाला फलन है, जिसे मापांक रहित करने पर हमें निम्न फलन मिलेगा, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर एक। अब हमें बंद अंतराल माइनस एक दो में फलन के सतत होने की जांच करनी है। इसके लिए हम पहले माइनस एक और दो से बने हुए खुले अंतराल में सतत होने की जांच करेंगे और उसके लिए भी केवल उन्हीं बिंदुओं का चुनाव करेंगे जिन पर फलन का मान बदल रहा हो। तो यदि हम इस फलन में देखें तो वह बिंदु हमें प्राप्त होते हैं जीरो और एक, जिन पर फलन का मान चेंज हो रहा है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन 6.2 का क्वेश्चन नंबर तीन बन जाता है, अतः इसको इसी क्वेश्चन के जैसे आगे हम लोग हल कर लेंगे। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया फलन x बराबर जीरो पर सतत है, तो हमें f zero का मान ज्ञात करना है और हमारे पास यहाँ एक ही फंक्शन है, यानी कि एक सिंगल फंक्शन है। तो इसके लिए मैंने आपको पूर्व में बताया था कि इस स्थिति में fa का मान ज्ञात करना हो तो उसका सूत्र होता है limit x tends to a और एफ एक्स। तो हम इस सूत्र का उपयोग करते हैं और एफ जीरो का मान ज्ञात करते हैं। तो हम लिखेंगे इसलिए एफ जीरो इक्वल होगा limit x tends to zero और एफ एक्स, और अब एफ एक्स जो है उसको एज इट इज लिख देते हैं। अब आप याद कीजिए कक्षा ग्यारह में हमने द्विपद प्रमेय में एक सूत्र पढ़ा था कि यदि x अत्यंत छोटा हो और इसकी घात n हो तो इसका मान हो सकता है वन प्लस एन एक्स, जिसमें हम x की उच्च घातों के पदों को नगण्य मान लेते हैं। तो यहाँ पर x tends to zero का मतलब है कि x अत्यंत छोटा है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं द्विपद प्रमेय से ये स्टेप बन जाएगा limit x tends to zero one plus one by two into x minus one plus one by three into x upon x. इसके बाद नेक्स्ट स्टेप बनेगा limit x tends to zero, जिसमें वन से वन हो जाएगा कैंसिल, शेष बचेगा x बटे दो माइनस एक्स बटे तीन अपॉन एक्स। अंश में यदि हम लोग एलसीएम लेके हल करें तो हमें प्राप्त होगा लिमिट x बटे में छः और बटे में x, जिसमें x से x cancel होने के बाद हमारे को मिलेगा limit x tends to zero एक बटे में छः, जो कि एक कांस्टेंट है, इसलिए लिमिट अप्लाई करने पर भी हमें मिलेगा एक बटे छः, जो कि जीरो पर फलन का मान होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस में हमें फिर से दिए गए फलन के लिए x बराबर जीरो पर सांतत्यता का परीक्षण करना है। इसके लिए हम पूर्व की भांति ही फलन का मान ज्ञात करते हैं, जिसका मतलब है f zero zero पर फलन का मान प्राप्त होगा एक, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर दो। अब ज्ञात करते हैं बाईं सीमा, जिसमें जीरो माइनस एच का मतलब नॉट इक्वल जीरो, तो उसके संगत इस फलन का यूज किया जाएगा। तो हमारे को मिलेगा limit h tends to zero e की पावर माइनस एक बटे एच माइनस एक बटे में ई की पावर माइनस एक बटे एच और प्लस एक, जिसमें लिमिट का यूज़ करने पर हमें प्राप्त होगा ई की पावर माइनस इन्फिनिटी माइनस एक अपॉन ई की पावर इन्फिनिटी प्लस एक, यानी कि यहाँ बनेगा ज़ीरो माइनस एक अपॉन ज़ीरो प्लस एक, क्योंकि ई की पावर माइनस इन्फिनिटी का मान होता है ज़ीरो, जो कि पूर्व में भी बताया जा चुका है। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा माइनस एक, जो कि बाईं सीमा का मान होगा। तो समीकरण दो और तीन से स्पष्ट है कि ये मान एक समान नहीं है, अतः दिया गया फलन x बराबर जीरो पर सतत नहीं होगा, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें ज्ञात करना है कि sin x फलन x के किन मानों के लिए अवकलनीय होता है, और ये हम पहले से ही जानते हैं कि sin x और cos x प्रत्येक वास्तविक मान के लिए अवकलनीय होता है। अतः आपको इस क्वेश्चन को प्रश्नमाला 6.2 के क्वेश्चन नंबर एक के फोर्थ पार्ट के जैसे ही हल करना है।
जिससे ये सिद्ध हो जाएगा कि ये प्रत्येक वास्तविक संख्या के लिए अवकलनीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें एक दिए गए फलन की अवकलनीयता की जांच प्रत्येक वास्तविक संख्या के लिए करनी है और उसके बाद एफ डैश जीरो का मान भी ज्ञात करना है। लेकिन वास्तविक संख्याओं की संख्या बहुत अधिक होती है, इसलिए प्रत्येक वास्तविक संख्या पर यह जांच संभव नहीं है। इसके लिए हम सिर्फ उन्हीं बिंदुओं को कंसीडर करते हैं जिन पर फलन का मान बदल रहा हो, यानी सिर्फ x बराबर जीरो पर हम इसकी जांच करेंगे। शेष सभी बिंदुओं पर यह फलन अवकलनीय होगा क्योंकि यह दो सतत और अवकलनीय फलनों का गुणनफल है, क्योंकि x स्क्वायर एक बहुपद फलन है जो कि सर्वत्र अवकलनीय होता है और sin x भी एक सर्वत्र अवकलनीय फलन है, तो इनका गुणनफल भी एक सर्वत्र अवकलनीय फलन होगा। अतः हम लोग सिर्फ x बराबर जीरो पर फलन की अवकलनीयता की जांच करेंगे और इसके लिए हम सबसे पहले जीरो पर फलन का मान ज्ञात करेंगे जो कि प्राप्त होगा जीरो। इसके बाद हम लोग एफ जीरो माइनस एच और एफ जीरो प्लस एच का मान ज्ञात करेंगे, जिनके संगत केवल यही फलन यूज होगा क्योंकि दोनों स्थितियों में x का मान नॉट इक्वल जीरो है। तो हमें प्राप्त होगा माइनस एच स्क्वायर और साइन माइनस एच, जो कि ठीक होने पर वैल्यू देगा एच स्क्वायर और साइन माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा। इसी प्रकार यहाँ बनेगा एच स्क्वायर इंटू में साइन एच। इसको ओवरऑल नाम देते हैं समीकरण नंबर दो। अब ज्ञात करते हैं जीरो पर बायां अवकलज, जिसमें यहाँ समीकरण दो से मान यूज कर लेते हैं, जिसमें इस जीरो का कोई औचित्य नहीं है और शेष माइनस से माइनस और एक एच से एच कर देते हैं कैंसिल। तो नेक्स्ट स्टेप बनेगा limit h tends to zero h into में साइन एच, जिसमें लिमिट अप्लाई करने पर बनेगा जीरो इंटू साइन जीरो यानी कि ज़ीरो। तो ओवरऑल जीरो और जीरो का गुणा करके हमें प्राप्त होगा जीरो, जो कि बाएं अवकलज का मान है, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर तीन। अब ज्ञात करते हैं दायां अवकलज, जिसमें पुनः समीकरण दो से मान यूज करते हैं तो हमें मिलेगा, जिसे पूर्व की भांति ही हल करने पर limit h tends to zero और एच साइन एच मिलेगा, जिसमें लिमिट अप्लाई करने पर हमें मिलेगा ज़ीरो, जो कि दाएं अवकलज का मान होगा। इन दोनों इक्वेशन से यह स्पष्ट है कि दिया गया फलन x बराबर जीरो पर अवकलनीय होगा, या यूं कहें कि दी गई प्रत्येक वास्तविक संख्या के लिए यह फलन अवकलनीय होगा।
जो कि आपके क्वेश्चन का एक आंसर है। अब हमें अंत में f डैश ज़ीरो का मान भी ज्ञात करना है, जो कि वास्तव में बाएँ अवकलज या दाएँ अवकलज का ही मान होता है, जो कि हमें इस क्वेश्चन में प्राप्त हो रहा है ज़ीरो। इस आधार पर f डैश ज़ीरो का मान हमें प्राप्त होगा ज़ीरो, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिए गए फलन की x बराबर a पर अवकलनीयता की जांच करनी है, जिसके लिए हम पहले एफ ए का मान ज्ञात करेंगे, जो कि हमें प्राप्त होगा ज़ीरो, और फिर हम एफ ए माइनस एच का मान ज्ञात करेंगे और एफ ए प्लस एच का मान ज्ञात करेंगे। दोनों ही के, यानी दोनों ए माइनस एच और ए प्लस एच के लिए ये एक ही फलन यूज़ होगा, तो हमें मिलेगा a minus h minus a का स्क्वायर और sine one upon a minus h minus a, जिसको आगे हल करने पर ए से ए कैंसिल होगा और माइनस एच का स्क्वायर होगा एच स्क्वायर, यहाँ पर भी ए से ए कैंसिल और साइन माइनस थीटा होगा माइनस साइन थीटा। इसी प्रकार ए प्लस एच वाले पद को हल करें तो हमें प्राप्त होगा h square into sine one upon h, जिसको नाम देते हैं ओवरऑल समीकरण नंबर दो। इसके बाद x बराबर ए पर दायां और बायां अवकलज ज्ञात करते हैं, जिसमें यहाँ समीकरण दो के मान को यूज़ कर लेते हैं, जिसमें इस जीरो का कोई औचित्य नहीं है। और नेक्स्ट स्टेप में माइनस और माइनस और एक एच से एक एच को कैंसिल कर देंगे, जिससे हमें अगला पद मिलेगा limit h tends to zero h into में साइन एक बटे एच, जिसमें हम लिमिट अप्लाई करें तो हमें मिलेगा ज़ीरो इंटू में आएगा साइन इन्फिनेटिव, और हम जानते हैं कि साइन इन्फिनेटिव निश्चित तो नहीं है, लेकिन माइनस एक और प्लस एक के मध्य की कोई परिमित राशि होगी, जिसका गुणा ज़ीरो से करने पर हमें ओवरऑल उत्तर प्राप्त होगा ज़ीरो, जो कि ए पर बाएँ अवकलज का मान होगा, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर तीन। इसी प्रकार दायां अवकलज होगा, जिसमें पुनः समीकरण दो का मान यूज करते हैं तो जिसको पूर्व की भांति हल करने पर हमें मिलेगा limit h tends to zero h into sine एक बटे एच, जिसमें लिमिट को यूज़ करने पर हमें पूर्व की भांति ही उत्तर प्राप्त होगा ज़ीरो, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर चार। अब समीकरण तीन और चार से हमें दोनों अवकलज के मान एक जैसे मिल रहे हैं, इसका मतलब दिया गया फलन x बराबर ए पर अवकलनीय होगा।
जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिए गए फलन के लिए सिद्ध करना है कि यह x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है। इसके लिए हम सर्वप्रथम फलन का मान एक पर ज्ञात करते हैं, तो इक्वल एक यहाँ है जिसके संगत फलन का मान होगा एक्स स्क्वायर माइनस एक, इसलिए हमें उत्तर प्राप्त होगा एक स्क्वायर माइनस एक यानी कि ज़ीरो। इसी प्रकार हम लोग एक माइनस एच और एक प्लस एच का मान पहले ही ज्ञात कर लेते हैं। एक माइनस एच का मतलब एक से छोटा, जिसके संगत फलन यूज किया जाएगा एक माइनस एक्स, तो हमें प्राप्त होगा एक माइनस एक माइनस एच, जिसको हल करने पर हमें उत्तर प्राप्त होगा एच। इसी प्रकार एक प्लस एच का मतलब एक से बड़ा, जिसके संगत फलन होगा एक्स स्क्वायर माइनस एक, तो हमें प्राप्त होगा एक प्लस एच का स्क्वायर माइनस एक, जिसको हल करें तो हमें प्राप्त होगा एच स्क्वायर प्लस दो एच, जिसको ओवरऑल नाम देते हैं समीकरण नंबर दो। अब हम पहले ज्ञात करते हैं बायां अवकलज, जिसमें यहाँ मान रखते हैं समीकरण नंबर दो से, तो हमें प्राप्त होगा limit h tends to zero h minus zero upon minus h, जिसको हल करने पर हमें प्राप्त होगा limit h tends to zero h में माइनस एच का भाग देने पर प्राप्त होगा माइनस एक, जो कि एक कांस्टेंट है, तो वैल्यू आएगी बाएं अवकलज की माइनस एक, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर तीन। इसी प्रकार ज्ञात करते हैं दायां अवकलज, जिसमें समीकरण दो से मान यूज कर लेते हैं, तो हमें प्राप्त होगा अगले पद में limit h tends to zero h square plus दो एच माइनस जीरो और बट्टे में एच, जिसको आगे हल करने के लिए हम अंश में से कॉमन ले लेते हैं एच, तो हमें प्राप्त होगा एच इंटू एच प्लस दो और बट्टे में एच, जिसमें एच से एच कैंसिल करने के बाद लिमिट अप्लाई करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी दो, जो कि एक पर दाएं अवकलज का मान होगी, जिसको नाम देते हैं समीकरण चार। अब समीकरण तीन और चार से स्पष्ट है कि दिया गया फलन x बराबर एक पर अवकलनीय नहीं है और हमें इस क्वेश्चन में यही सिद्ध करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 में हमें फिर से x बराबर जीरो पर एक दिए गए फलन की अवकलनीयता की जांच करनी है। यदि आप ध्यान से देखें तो ये वास्तव में मोड x वाला फंक्शन है, जो कि पूर्व में 6.2 में क्वेश्चन नंबर दो है, तो इसको ठीक उसी मेथड से आपको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें सिद्ध करना है कि दिया गया फलन x बराबर जीरो पर अवकलनीय होगा। इसके लिए हम सबसे पहले कक्षा 11 में यूज़ किए गए दो सूत्रों को याद करते हैं, जिसमें cos x का सूत्र होता है एक माइनस एक्स स्क्वायर बटे फैक्टोरियल दो प्लस एक्स की पावर चार बटे फैक्टोरियल चार माइनस डैश डैश डैश, और log वन प्लस एक्स का सूत्र होता है x minus x square बटे दो प्लस एक्स क्यूब बटे तीन माइनस डैश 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 और log वन माइनस एक्स का सूत्र होता है minus x minus x square बटे दो और माइनस एक्स क्यूब बटे तीन माइनस डैश डैश डैश। तो इन सूत्रों को हम याद रखते हुए इस क्वेश्चन को हम सिद्ध करेंगे कि ये है x बराबर जीरो पर अवकलनीय है। सबसे पहले हम लोग ज्ञात करते हैं जीरो पर फलन का मान यानी कि एफ जीरो, जो हमें प्राप्त होगा ज़ीरो। अगला काम है हमारा एफ जीरो माइनस एच और एफ जीरो प्लस एच को ज्ञात करना, जो कि फलन की सहायता से हमें मिलेगा minus h log cos h upon log one plus h square और यहाँ मिलेगा h log cos h upon log one plus h square, जिसको ओवरऑल नाम देंगे समीकरण नंबर दो। अब ज्ञात करते हैं बायां अवकलज, जिसमें समीकरण दो की सहायता से मान रखने पर हमें प्राप्त होगा limit h tends to zero minus h log cos h upon log one plus h square minus zero upon minus h. इस जीरो का कोई औचित्य नहीं है, इसलिए नेक्स्ट स्टेप में माइनस एच से माइनस एच कैंसिल होने के बाद हमें मिलेगा limit h tends to zero log cos h upon log one plus h square. अब हम इसके अंदर कोस एक्स का सूत्र जो भी हमने लिखा था उसको यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर कोस एच का जो सूत्र बनेगा वो कुछ इस प्रकार होगा, वन माइनस एच स्क्वायर बटे फैक्टोरियल दो यानी कि दो प्लस एच की पावर चार बटे फैक्टोरियल चार यानी कि चौबीस, और ये इसी हिसाब से आगे बढ़ता जाएगा। अपॉन हमें लोग एक प्लस एक्स का सूत्र यूज़ करना है, तो जिससे हमें मिलेगा x माइनस एक्स स्क्वायर बटे में दो और प्लस ये यूं ही आगे बढ़ता जाएगा। अब h tends to zero का मतलब है h बहुत ही छोटा है, तो हम इसकी उच्च घात के पदों को यानी h की पावर चार और उससे बड़े घात के पदों को नगण्य मान लेते हैं, जिस आधार पर हमें अगला पद मिलेगा limit h tends to zero, ऊपर होगा log one minus h square बटे दो और बटे में होगा सिर्फ एच स्क्वायर। नेक्स्ट स्टेप में limit h tends to zero, अंश वाले में log एक माइनस एक्स का सूत्र यूज करते हैं, तो हमें मिलेगा minus x minus x square जो कि होगा h की पावर चार बटे चार और बटे में दो और minus dash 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 upon h square. इसमें फिर से उच्च घात के पदों को नगण्य मान लेंगे क्योंकि h का मान बहुत ही छोटा है। तो हमारे को नेक्स्ट स्टेप मिलेगा limit h tends to zero minus h square बटे दो और बटे में एच स्क्वायर, जिसमें एच स्क्वायर से एच स्क्वायर हो जाएगा कैंसिल, शेष बचेगा माइनस एक बटे दो, जिस पर लिमिट अप्लाई करने पर हमें उत्तर प्राप्त होगा माइनस एक बटे दो, जो कि जीरो पर बाएं अवकलज का मान होगा। इसी प्रकार दायां अवकलज समीकरण दो से मान को यूज करते हैं, जिसमें जीरो का कोई औचित्य नहीं है, और अगले पद में h से h को हटा देते हैं तो अगला पद मिलेगा जो कि पुनः ये वाला पद होगा जो कि हमने बाएं अवकलज में यूज़ किया है। तो इस प्रकार इस पद को भी हल करने पर हमें उत्तर प्राप्त होगा एक बटे दो, जो कि दाएं अवकलज का मान होगा, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर चार। अब तीन और समीकरण नंबर चार से मान एक जैसे मिल रहे हैं, इसका मतलब दिया गया फलन x बराबर जीरो पर अवकलनीय है और हमें यही सिद्ध करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक फलन मापांक के रूप में दिया गया है, तो सबसे पहले दिए गए फलन को मापांक रहित करते हैं और इसके लिए आप ऊपर आई लिंक में दिए गए वीडियो को भी देख सकते हैं, जिसकी हमें अंतराल एक तीन में अवकलनीयता की जांच करनी है। इसके लिए हम सबसे पहले खुले अंतराल एक तीन में जांच करेंगे और इसके लिए हम केवल उन्हीं बिंदुओं पर विचार करेंगे जिन पर फलन का मान बढ़ रहा हो। तो यदि हम इस मापांक रहित फलन में देखें तो वह बिंदु हमें मिल रहे हैं दो और तीन, जिसमें से केवल बिंदु दो ही इस अंतराल में शामिल है। अतः हम इस खुले अंतराल में अवकलनीयता की जांच करने के लिए केवल x बराबर दो का उपयोग ही करने वाले हैं। यदि यह फलन x बराबर दो पर अवकलनीय होगा तो हम इसको इस खुले अंतराल में भी अवकलनीय मान लेंगे, और यदि ऐसा नहीं हो तो यह इस खुले अंतराल में अवकलनीय नहीं होगा और यह इस बंद अंतराल में भी अवकलनीय नहीं होगा। अब बिंदु दो पर जांच करने के लिए सबसे पहले हम दो पर फलन का मान ज्ञात करते हैं, जो कि प्राप्त होगा दो। उसके बाद f दो माइनस एच का मान ज्ञात करते हैं, जिसके लिए ये वाला अंतराल और ये वाला फलन यूज़ किया जाएगा। तो हमें प्राप्त होगा आठ माइनस तीन गुणा में दो माइनस एच, जिसे और हल किया जाए तो हमें प्राप्त होगा दो प्लस में तीन एच। इसी प्रकार एफ दो प्लस एच भी ज्ञात करेंगे, जिसके लिए हमें इस अंतराल की आवश्यकता होगी जिसके संगत फलन होगा चार माइनस एक्स। तो हमें मान प्राप्त होगा चार माइनस दो प्लस एच, जिसको हल करने पर मिलेगा दो माइनस एच। इसको ओवरऑल नाम देते हैं समीकरण नंबर दो। अब ज्ञात करते हैं x बराबर दो पर बायां अवकलज, जिसमें यहाँ मान रखेंगे समीकरण नंबर दो से, जिससे आगे हल करने के लिए दो से दो को कर देते हैं कैंसिल। बाकी तीन एच में जब माइनस एच का भाग देंगे तो हमें प्राप्त होगा माइनस तीन, जिसमें लिमिट अप्लाई करने पर हमें प्राप्त होगा माइनस तीन, जो कि बाएं अवकलज का मान होगा, जिसको नाम देते हैं समीकरण नंबर तीन। इसी प्रकार ज्ञात करते हैं दायां अवकलज, जिसमें पुनः समीकरण दो की सहायता से मान रखते हैं तो limit h tends to zero, जिसमें दो से दो को हटा देने के बाद माइनस एच में एच का भाग देंगे तो हमें प्राप्त होगा limit h tends to zero और माइनस एक, जिस पर लिमिट अप्लाई करने पर हमें प्राप्त होगा माइनस एक, जो कि दाएं अवकलज का मान है। अब समीकरण तीन और चार से स्पष्ट है कि यह फलन x बराबर दो पर अवकलनीय नहीं होगा, अर्थात यह खुले अंतराल में भी अवकलनीय नहीं होगा, यानी यह बंद अंतराल एक तीन में भी अवकलनीय नहीं होगा, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया फलन x बराबर दो पर अवकलनीय है तो f डैश दो का मान ज्ञात करना है। इस स्थिति में आप कोई भी एक अवकलज ज्ञात कर लीजिए, वही अवकलज f डैश दो का मान होगा। तो हम यहाँ पर दायां अवकलज ज्ञात करेंगे और उसके लिए मुझे दो पर फलन के मान की आवश्यकता पड़ेगी, जो होगा दो का क्यूब यानी कि आठ, और साथ साथ एफ दो प्लस एच की भी आवश्यकता होगी, जो कि बनेगा दो प्लस एच का क्यूब, जिसे नेक्स्ट हल किया जाए तो जिसे ओवरऑल नाम देते हैं समीकरण नंबर एक। अब ज्ञात करते हैं दायां अवकलज, जिसे हल करने पर हमें एफ डैश दो का मान ही मिलने वाला है और इस साइड में मान रख देते हैं समीकरण नंबर एक से, तो हमें प्राप्त होगा आठ प्लस एच क्यूब प्लस छः स्क्वायर प्लस बारह एच माइनस आठ और बट्टे में एच। अब यहाँ पर आठ से आठ को कर देते हैं कैंसिल। नेक्स्ट अंश में बचे हुए जो पद हैं उनमें से कॉमन लेते हैं एच, तो हमें प्राप्त होगा एच स्क्वायर प्लस छः एच और प्लस बारह और बटे में आ जाएगा एच। एच से एच को कर दिया कैंसिल, शेष बचे हुए पदों पर एच का मान जीरो रखें तो हमें प्राप्त होगा बारह, जो कि एफ डैश दो का मान होगा, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें महत्तम पूर्णांक x फलन दिया गया है और हमें सिद्ध करना है कि यह x बराबर दो पर अवकलनीय नहीं है। इसके लिए हम पहले f2 का मान ज्ञात करते हैं, जिसका मतलब होगा महत्तम पूर्णांक दो यानी कि दो। फिर हम ज्ञात करते हैं f2 दो माइनस एच का मान, जिसका मतलब होगा महत्तम पूर्णांक दो माइनस एच। और उसके बाद हम ज्ञात करेंगे f2 दो प्लस एच, जिसका मतलब होगा महत्तम पूर्णांक दो प्लस एच। अब आप याद कीजिए, इसका मतलब होगा दो से कुछ छोटी संख्या, इस बेस पर इसका मान प्राप्त होगा एक, और इसका मतलब होगा दो से कुछ बड़ी संख्या, तो जिससे इसका मान प्राप्त होगा दो, जो कि समीकरण नंबर दो है। अब ज्ञात करते हैं बायां अवकलज, जिसे समीकरण दो की सहायता से हल करें तो हमें प्राप्त होगा limit h tends to zero एक माइनस दो और बटे में माइनस एच, जिसको हल करें तो हमें प्राप्त होगा limit h tends to zero minus एक बटे माइनस एच, जिसमें लिमिट अप्लाई करने पर हमें प्राप्त होगा एक बटे जीरो यानी कि इन्फिनिटिव। इसका मतलब इसके बाएं अवकलज का मान विद्यमान नहीं है, अतः यह फलन x बराबर दो पर अवकलनीय नहीं हो सकता, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिए गए फलन के लिए हमें बाएं अवकलज यानी एफ डैश दो माइनस जीरो का मान ज्ञात करना है, जिसे दिए गए फलन की सहायता से हम लोग आगे हल करेंगे। दो माइनस एच का मतलब दो से छोटा, जिसके संगत फलन होगा x minus एक। इस आधार पर यहाँ पर बनेगा दो माइनस एच माइनस एक। एफ इक्वल दो का मतलब ये वाला अंतराल जिसमें फलन होगा दो एक्स माइनस तीन। इस आधार पर एफ दो का मान हमें प्राप्त होगा दो गुणा दो माइनस तीन और बट्टे में होगा माइनस एच, जिसको आगे हल करें तो limit h tends to zero एक माइनस एच और माइनस एक प्राप्त होगा और बट्टे में होगा माइनस एच। अगले पद में जब एक से एक कैंसिल हो जाएगा तो हम माइनस एच में माइनस एच का भाग देंगे, जिससे हमें प्राप्त होगा एक, जो कि एक कांस्टेंट है। इसका मतलब बाएं अवकलज का मान हमें प्राप्त होगा एक, जो कि आपके क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो आज की वीडियो में इतना ही। नई वीडियो के साथ जल्दी मुलाकात होगी। धन्यवाद।